कैसे जीतेगी team India दूसरा टेस्ट मैच जब खिलाड़ी आपस में ही लड़ रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the V I P T V के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वक्त की बेहद बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां पहले टेस्ट में हार के बाद team India के कई खिलाड़ियों के बीच आपस में मतभेद चल रहे हैं और ये सारा मतभेद एक खिलाड़ी को लेकर चल रहा है, जिसके लिए टीम के कप्तान और उपकप्तान आमने सामने आ गए। अब जिसका नुकसान भारत को दूसरे टेस्ट में भी हार के रूप में उठाना पड़ सकता है। दोस्तों, जानेंगे इस पूरी खबर के बारे में कि किस खिलाड़ी के लिए टीम के कप्तान और उपकप्तान आमने सामने आ गए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चाहते हैं team India दूसरे टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड को हराकर सीरीज में बराबरी करे, तो इस वीडियो को दिल से लाइक करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए बिना वक्त गंवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय टीम शनिवार से दूसरा टेस्ट खेलेगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पहले मैच में team India को दस विकेट से शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा था, जिसकी वजह से भारतीय टीम इस सीरीज में एक शून्य से पिछड़ गई है। और अब दूसरे मैच को जीतकर भारतीय टीम सीरीज में एक एक से बराबरी पर खत्म करना चाहेगी। लेकिन दोस्तों, उससे पहले ही एक खिलाड़ी के मुद्दे पर Ajinkya Rahane और virat kohli आमने सामने आ गए हैं और वो खिलाड़ी है Cheteshwar Pujara, जिसके लिए टीम के कप्तान और उपकप्तान आमने सामने आ गए हैं। दरअसल आपको बता दें, virat kohli ने वेलिंगटन टेस्ट में धीमी बल्लेबाजी करने वाले पुजारा पर सवाल खड़े कर दिए थे। दोस्तों, वेलिंगटन टेस्ट में पुजारा ने दोनों पारियों में फ्लॉप रहे थे। उन्होंने पहली और दूसरी पारियों में ग्यारह ग्यारह रन बनाए और उनकी दूसरी ग्यारह रन की पारी काफी धीमी रही थी। पुजारा ने ग्यारह रन बनाने के लिए इक्यासी गेंद खेली थी। तो वेलिंगटन टेस्ट गंवाने के बाद virat kohli ने बल्लेबाजों को आक्रामक बल्लेबाजी की सलाह दी थी। virat kohli ने इशारों ही इशारों में पुजारा पर निशाना साधते हुए कहा था, मुझे लगता है कि बल्लेबाजी इकाई के तौर पर हम जिस भाषा का उपयोग करते हैं उसे सही करना होगा। मुझे नहीं लगता कि सतर्क होने या बेहद धीमी खेलने से मदद मिलेगी, क्योंकि ऐसे में हो सकता है कि आप अपने शॉट नहीं खेल पाओ। विराट ने आगे कहा था, धीमी खेलने से और सतर्क रवैये से मुझे नहीं लगता कि इससे कभी फायदा मिलता है। दोस्तों, विराट ने सभी खिलाड़ियों को सलाह दिया था कि वे आक्रामक होकर तेजी से बल्लेबाजी करें, न कि सतर्क होकर धीमा बैटिंग करें। उन्होंने कहा कि धीमा बैटिंग करके हम विरोधी गेंदबाजों को मौका देते हैं हावी होने की, इसलिए सभी आक्रामक बल्लेबाजी करें तो इसका नतीजा कुछ अलग होगा। वैसे दोस्तों, आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया दुनिया की एक ऐसी टीम है जो विकेट गिरने के बाद भी उनके खिलाड़ी कभी रुक कर नहीं खेलते हैं, वे हमेशा शॉट खेलते ही रहते हैं। इसी वजह से ऑस्ट्रेलिया टीम की सबसे सफल टीम मानी जाती है। अब दोस्तों, विराट की इस बात का रहाणे ने जवाब दिया है। उनके मुताबिक न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की, जिसकी वजह से पुजारा रन नहीं बना सके और ये सभी बल्लेबाजों के साथ हुआ। जब क्राइस्ट चर्च में रहाणे से जब इस मामले पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने पुजारा का बचाव किया। रहाणे ने कहा, पुजारा अपनी तरफ से कोशिश कर रहे थे, वह असल में रन बनाने पर ध्यान दे रहे थे, लेकिन बोल्ट, सऊदी और अन्य गेंदबाजों ने ज्यादा मौके नहीं दिए।
यह सभी बल्लेबाजों के साथ होता है। मेरे कहने का मतलब है कि सभी बल्लेबाज इस दौर से गुजरते हैं। दोस्तों, जहां विराट पुजारा को तेजी से खेलने की सलाह दे रहे हैं, तो वहीं उपकप्तान रहाणे विराट को पुजारा की बचाव करते हुए जवाब दे रहे हैं और ऐसे में इन दोनों खिलाड़ियों के बीच मतभेद सामने निकल कर आ रही है। वैसे दोस्तों, इक्यासी गेंद में ग्यारह रन बनाना टीम के लिए कहीं भी सही नहीं है। अब देखने वाली बात ये है अब देखने वाली बात है दूसरे मैच में क्या विराट पुजारा को मौका देते हैं या नहीं, और अगर मौका देते हैं तो क्या पुजारा विराट की बात मानेंगे, जिसमें उन्होंने खिलाड़ियों को तेजी से खेलने की सलाह दी है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या धीमा खेलने से टेस्ट मैच को बचाया जा सकता है या फिर तेजी से खेलकर? आप अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।